Welcome everyone, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और अच्छे से अपनी हेल्थ का ध्यान रखते हुए आप सभी अपनी स्टडी पर फोकस कर रहे हैं और टॉपिक से रिलेटेड जितने भी आपके कॉन्सेप्ट्स हैं, I hope कि वो सभी कॉन्सेप्ट्स अब आप वीडियोस के थ्रू काफी अच्छे से क्लियर कर पा रहे हो। एक दो अगर आपके डाउट्स आ भी रहे थे तो उनको भी आपको क्लियर करने में अब काफी हेल्प हो पा रही होगी। सो, आज के इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, जो आपकी Algebraic एक्सप्रेशंस है उनके लिए आप एडिशन को किस वे से आप करके दिखा सकते हो, यानी कि आप बेसिकली यहाँ पर वो तरीका समझने वाले हो कि आप एडिशन को कैसे उसमें परफॉर्म करके दिखाओगे। लेकिन वो तरीका समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि बेसिकली इसमें एडिशन होती कैसे है। सिमिलरली अगर आपको सब्ट्रैक्शन बोला जा रहा है तो सब्ट्रैक्शन की भी आप, सब्ट्रैक्शन के लिए भी आप वो वे तभी समझ पाओगे जब आपको पता होगा कि आप उसमें सब्ट्रैक्शन करोगे कैसे, है ना। तो वो बेसिकली एक बेसिक कॉन्सेप्ट हो गया, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गई। तो जिन भी बच्चों की अगर वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग नहीं भी है तो उन्हीं को देखते हुए मैंने ये टॉपिक आज का लेने से पहले एक बेसिक वीडियो, यानी कि इससे पहले वाली जो मैंने वीडियो बनाई है वो इन्हीं को दोनों टॉपिक्स को लेते हुए, एडिशन और सब्ट्रैक्शन को लेते हुए मैंने वो बेसिक उसमें कवर कर दिया है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने भी अगर नहीं देखा है तो आप सबसे पहले वो वीडियो देखो, then आज की क्लास को कंटिन्यू करो और आने वाली क्लास की कंटिन्यू करो, ठीक है। क्योंकि वो जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है उसको बिल्ड करना काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप उसको नहीं समझ पा रहे हो, अगर वो आपको नहीं पता है वो बातें, तो आपको कहीं ना कहीं पर अब जो आपकी एक्सप्रेशंस होंगी उनके साथ एडिशन और सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। और मैं नहीं चाहती कि आप लोगों को किसी भी तरीके की प्रॉब्लम आए, इसीलिए आप वो वीडियोस को देखो और वहां से समझो कि आप कैसे इनमें परफॉर्म करके दिखाओगे। क्लियर? अब जिन भी बच्चों ने अगर देख ली है तो उनके लिए एक बार मैं फिर भी यहाँ पर रिकॉल करवा देती हूँ कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि आपकी Algebraic एक्सप्रेशंस के लिए अगर आपको एडिशन परफॉर्म करने के लिए बोला जाए या सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करने के लिए बोला जाए तब आप उसमें कैसे परफॉर्म करके दिखाओगे। उसके लिए मैंने एक दो आपको बातें बताई थी। क्या थी वो बातें कि अगर मैंने लाइक यहाँ पर ये दो टर्म्स दे दी आपको ऐड करने के लिए, या फिर मैंने दो टर्म्स दे दी ये सब्ट्रैक्शन करने के लिए, ठीक है। अब आपको क्या करना था, सबसे पहले इनमें ये चेक करना था कि ये टर्म्स कैसी हैं, लाइक टर्म्स, यानी कि लाइक टर्म्स अगर ये हैं तभी आप इसमें एडिशन परफॉर्म कर सकते हो, लाइक टर्म्स अगर ये हैं तभी आप इसमें सब्ट्रैक्शन परफॉर्म कर सकते हो, है ना। इस बात से अब हमें क्या क्लियर हुआ था कि अनलाइक टर्म्स अगर ये हुई उस केस में हम इसमें ना तो एडिशन परफॉर्म कर पाएंगे ना ही हम सब्ट्रैक्शन को परफॉर्म कर पाएंगे। यानी कि दोनों केसेस के लिए एडिशन और सब्ट्रैक्शन, इन दोनों केसेस के लिए हमारे पास क्या होना जरूरी है, लाइक टर्म्स।
क्लियर? उसके साथ साथ मैंने आपको जो भी आपकी गिवन टर्म्स होती थी किसी भी एक्सप्रेशन के अंदर, उसमें आपको उनका एक मीनिंग मैंने समझाने की कोशिश की थी कि बेसिकली जो टर्म आपको दी जा रही है, जिस वे से वो लिखी हुई है, उसका क्या मतलब है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर जिन बच्चों ने वो वीडियोस देख भी ली होंगी, उनसे अगर उनका कॉन्सेप्ट वो क्लियर हो चुका होगा, तो आज अगर उनसे पूछा जाए कि 5x या x plus five में क्या डिफरेंस है, इनका क्या मतलब है इन एक्सप्रेशंस का, इन टर्म्स का, तो आज वो बता पाएँगे कि इनका क्या मतलब है। ठीक है, तो वो मीनिंग इनको क्लियर हो चुका होगा कि इनसे हमारा किस तरीके से इनको रिप्रेजेंट किया गया है या इनसे ये जो टर्म्स दी गई है इनका बेसिकली क्या मीनिंग है इस तरीके से लिखे होने का, है ना। सो, अब लास्ट वीडियो में तो कवर हो चुका कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन कैसे करना है। वहाँ पर मैंने बहुत सिंपल सिंपल सी एक्सप्रेशंस आपको लेकर दिखाई थी, उनके साथ एडिशन और सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करके। अब लेकिन वो सब मैं उसमें कवर कर चुकी हूँ और आपको सभी को वो कॉन्सेप्ट अगर किसी को नहीं आता तो वहाँ से कवर करना है। आज मैं उससे थोड़ा सा अपर लेवल जाने वाली हूँ। क्या मैंने स्टार्टिंग में ही बताया है कि आज हम क्या देखने वाले हैं, एडिशन का वो वे समझने वाले हैं जिससे आपको परफॉर्म करके दिखाना है। ठीक है, अब वो वे कौन से होंगे, यहाँ पर मैं आपको दो वेज बताने वाली हूँ। कौन से, एक होगा आपका रॉ मेथड, जिसको आप हॉरिजॉन्टल मेथड भी बोल सकते हो। ठीक है, ये हो गया। सेकेंड मेथड होगा आपका कॉलम मेथड। क्लियर, एक रॉ मेथड होगा या हॉरिजॉन्टल मेथड होगा, सेकंड मेथड होगा आपका कॉलम मेथड। अब ये दोनों क्या है, इन शॉर्ट मैं पहले बता देती हूँ, उसके बाद हम क्वेश्चन में देखेंगे। इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ यहाँ पर रो मेथड में क्या होता है, लाइक अगर यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से चार टर्म दी जा रही हैं क्वेश्चन के लिए, तब आप कुछ इस तरीके से अगर आप एक लाइन में, फिर नेक्स्ट लाइन में, फिर नेक्स्ट लाइन में इसका आंसर देते हुए इस तरीके से रोज में आप लिखते हो, ठीक है, वन वन लाइन में आप ऐसे स्टेटमेंट बना बनाकर ऐसे लिख रहे हो, तो वो क्या है, एक रॉ मेथड है। ठीक है, लेकिन अब कॉलम मेथड क्या होगा, आप सभी को जूनियर क्लासेस में जो आपकी प्राइमरी क्लासेस होती थी उनमें जनरली इसी तरीके से आपको एडिशन या सब्ट्रैक्शन करने के लिए बोला जाता था कि अगर जो आपकी नंबर है उसकी जो प्लेसेस है उसके अकॉर्डिंग पहले आपको वो प्लेसेस में आपको वो नंबर को लिखना है। लाइक अगर आपको कोई थ्री डिजिट का नंबर दे दिया तो आपको इस तरीके से उसके नीचे लिखना है, then यहाँ पर लिखना है, फिर इनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करके ऐसे कुछ रिजल्ट में दिखाना है। तो ऐसे जो हम लिखते थे उसको हम कॉलम मेथड कहते हैं। क्लियर, ये इन शॉर्ट मैंने बता दिया है कि इस तरीके से जब आप लिखोगे तो ये रो मेथड है, और अगर ऐसे आप लिखते हो तो ये क्या है, ये कॉलम मेथड है। I hope इतना क्लियर हो गया होगा। अब इन्हीं दो मेथड्स के बेस पर हम आगे देखेंगे कि हम किसी एक्सप्रेशन को कैसे एडिशन उसमें परफॉर्म करके इन दो मेथड्स के बेस पर शो करेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम क्वेश्चन को अब।
फर्स्ट मैं यहाँ पर क्वेश्चन ले रही हूँ आपके लिए, add seven x square minus four x plus five and nine x minus ten. ठीक है, अब लास्ट जो मैंने आपको बताया था जिसमें आपको एडिशन और सब्ट्रैक्शन करना होता था, उसमें बेसिकली आपकी सिंपल सी टर्म होती थी, है ना, जिसमें आप डायरेक्टली क्या करते थे, सबसे पहले लाइक टर्म्स देखते थे। लाइक टर्म्स देखते ही आपको पता चल जाता था कि इसमें एडिशन हम कर सकती हैं, और अगर अनलाइक टर्म्स होती थी तो आप उसको नहीं कर पाते थे, है ना। लेकिन यहाँ पर वो वाला केस नहीं है, यहाँ पर आपका कॉम्बिनेशन मिलेगा आपको। ठीक है, लाइक टर्म और अनलाइक टर्म्स का पूरी एक्सप्रेशन के साथ आपको एक कॉम्बिनेशन मिल सकता है, जैसा कि यहाँ पर है कि यहाँ पर ये और ये, ये तो लाइक टर्म्स है लेकिन ये नहीं है, है ना। लेकिन इसके बेस पर आप ये नहीं बोल सकते कि भाई हम इसको तो सॉल्व करके नहीं दिखा सकते इसलिए इसको छोड़ो, नहीं, यहाँ पर ये सिंपल एक्सप्रेशन नहीं है। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि वो जस्ट आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग थी, वो एक कॉन्सेप्ट आपका बिगिनिंग वाला था। यहाँ पर अब अपर लेवल इससे स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, लाइक टर्म और अनलाइक टर्म नहीं देखते हुए, वो देखनी है लेकिन वो आगे देखनी है, कहाँ पर वो अभी आगे बताऊंगी मैं। लेकिन यहाँ पर सबसे पहला आपको स्टेप क्या करना है, जैसे हम बेसिक आपकी सिंपल टर्म्स के लिए सबसे पहले मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्रिएट करते थे, सिमिलरली यहाँ पर भी करना है। एडिशन का क्वेश्चन है तो आपको क्या करना है, पहले फर्स्ट एक्सप्रेशन आपने ली seven x square minus four x plus five, ठीक है, इसको आपने एक ब्रैकेट में रखा, then addition का साइन लगाया and nine x minus ten लेकर आपने इसको नेक्स्ट ब्रैकेट में रखा। क्लियर। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इनके ये ब्रैकेट्स को ओपन करना है। ये ब्रैकेट आपने क्यों लगाए थे, सिर्फ यहां से निकालकर आपने एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट में इनको फॉर्म कर दिया था। अब क्योंकि आपको सॉल्व करना है इसीलिए अब आप इन ब्रैकेट्स को ओपन करोगे। अब आपको पता है इसमें इस वाले जो फर्स्ट आपका जो ब्रैकेट होगा उसमें ज्यादा कोई चेंजेस आपके नहीं आएंगे, उसको जैसा है वो वैसा ही आपको लिख देना है। Seven x square minus four x plus five. Clear. अब जो चेंजेस आते हैं वो आपके सेकंड जो आपका ब्रैकेट होता है उसकी एक्सप्रेशन से रिलेटेड थोड़े बहुत चेंजेस आते हैं, वो भी आपके साइन से रिलेटेड होते हैं। वो कैसे अभी बताऊंगी, पहले हम इसको देखते हैं। आपको दिख रहा है यहाँ पर ये कैसी टर्म है, पॉजिटिव टर्म है, क्योंकि इसके साथ कोई साइन नहीं है ना। हमें पता है कि जो विदाउट साइन ऐसे कोई टर्म होती है वो पॉजिटिव होती है, उसके साथ हमें अंडरस्टूड होता है कि इसके साथ प्लस का साइन है। और हमें पता है कि प्लस प्लस क्या होता है, प्लस। आपको इंटीजर में आप पढ़ चुके हो कि प्लस प्लस अगर है तो इसका मतलब है प्लस, माइनस माइनस है तो इसका मतलब भी प्लस, प्लस माइनस अगर है तो इसका मतलब है माइनस, और माइनस प्लस है तो इसका मतलब है माइनस। क्लियर। तो ये कॉन्सेप्ट भी आपको याद होना चाहिए, नहीं भी है तो आप एक बार रिवाइज कर लेना क्योंकि यहां पर इसका काफी यूज होगा।
तो यहाँ पर मैंने बताया प्लस प्लस क्या होगा, प्लस, इसका मतलब यहाँ साइन आएगा प्लस एंड नाइन एक्स, फिर plus minus minus then minus और ये टेन आ गया। क्लियर। अब आप बोलोगे कि मैम ये साइन तो सेम ही है, यहाँ पर प्लस है तो यहाँ प्लस आ गया, माइनस है तो माइनस आ गया, हमें ये साइन क्यों देखने, हम तो एज इट इज लिख सकते हैं। वो एज इट इज देखो जनरली जो आपके एडिशन के क्वेश्चन होंगे वहाँ पर जनरल केसेस में यही होगा कि आपके सिमिलर साइन आपको मिलेंगे। चेंज कहाँ पर आपको मिलेगा ये बात मैंने आपको इसीलिए बताई क्योंकि अगर यहाँ पर मान लो यहाँ नाइन जो है वो माइनस में होता है, यहाँ पर नाइन एक्स, तब उस केस में यहाँ पर आप प्लस नहीं लगा पाते, तब उस केस में आपको क्या करना पड़ता, माइनस प्लस माइनस, उस केस में यहाँ पर माइनस आ जाता। क्लियर। इसीलिए मैंने आपको ये बात यहाँ पर रिमाइंड कराई है एक तरीके से, क्योंकि बहुत बार बच्चे क्या कर देते हैं कि उनको अगर डायरेक्टली यही बोल दिया जाए ना कि जनरल से आपके साइन जो होंगे वो सिमिलरली जो ऊपर है वैसे ही आप नीचे लिख दो, तो वो क्या करते हैं बस फ्लो फ्लो में वो उन्हीं साइंस को लिखते चले जाते हैं। अगर यहाँ पे कंपैरिजन मान लो आ भी गया, यहाँ पे माइनस का आ भी गया, तो उसको भूल जाते हैं वो, फिर ये प्लस वाला ही लगा देते हैं। तो उस केस में फिर उनका आगे जो स्टेप्स वो लेते हैं उसमें आपका आंसर वो गलत निकल आ पाता है, है ना। तो उसी, इसीलिए मैंने ये साथ साथ यहाँ पर एडिशन के केस में भी आपको बताया है। आप भले ही वहाँ पर आपके सेम साइन आए, लेकिन आपको सेकंड जब आप एक्सप्रेशन देखोगे, सेकंड एक्सप्रेशन का जब आप ब्रैकेट ओपन करोगे, उस केस में आपको साइन को एक बार देख लेना है। क्लियर। अब आपको क्या करना है, आपने ये लिख लिया। अब आपको जो लाइक टर्म्स हैं उनको एक साथ लेकर आना है। Seven x square, x square वाली कोई टर्म है नहीं है, इसको आपको एज इट इज लिख देना है। उसके बाद आपका माइनस फोर एक्स है ना, फोर एक्स, एक्स वाला कोई है यहाँ पर नाइन एक्स हमें दिख रहा है और कैसा है ये पॉजिटिव है, तो हमने नाइन एक्स लिया यहाँ पर। उसके बाद आपका है प्लस फाइव, क्या विदाउट वेरिएबल वाला है, यहाँ पर ये दिख रहा है हमें माइनस टेन, तो हमने माइनस टेन लिख दिया। अब आप इनको सॉल्व कर दोगे, सेवन एक्स स्क्वायर के साथ तो कोई था नहीं सॉल्व करने के लिए, आपने इसको सॉल्व कर दिया। ठीक है, मतलब सेम इसको ऐसे एज इट इज आपने लिख दिया। अब आपको दिख रहा है ये लाइक टर्म्स है ना, अब वो लाइक टर्म्स वाला कॉन्सेप्ट आ गया जो आपने लास्ट वीडियो में समझा था। ठीक है कि ये लाइक टर्म्स है ना, अब लाइक टर्म्स को ही आप एक साथ सॉल्व करोगे। प्लस माइनस माइनस होता है, इसका मतलब हमें क्या करना है, इन दोनों टर्म्स के अंदर माइनस करना है। और माइनस आपको पता है कभी भी स्मॉलर वैल्यू में से बिगर वैल्यू माइनस नहीं होती, बिगर में से स्मॉलर करना होता है, इसका मतलब नाइन में से हमें फोर को माइनस करना है, क्या आंसर मिलेगा फाइव एक्स। लेकिन यहाँ पर एक बात और भी होती है कि साइन क्योंकि इस तरीके से यहाँ पर आपकी वैल्यूज जो है, जो आपकी टर्म है वो पहले स्मॉलर और बाद में बिगर लिखी हुई है, तो इस केस में आपको क्या करना है, जो बिगर वैल्यू होती है उसके साथ जो साइन आया हुआ होता है उसको यहाँ पर रिजल्ट वाली वैल्यू के साथ आपको लगाना होता है। बिगर वैल्यू क्योंकि मेरी यहाँ पर नाइन एक्स है तो इसके साथ कैसा साइन है प्लस, तो मेरा आंसर के साथ आएगा प्लस। क्लियर। अब यहाँ पर सेम ऐसे ही यहाँ पर भी देखना है, प्लस माइनस माइनस है, इसका मतलब इन दोनों में भी माइनस होगा। टेन में से हम फाइव को माइनस करेंगे, फाइव रिजल्ट में मिलेगा। और बिगर वैल्यू टेन है, टेन के साथ हमारा माइनस का साइन है तो हमने इसके साथ भी लगा दिया माइनस, और ये हो गया हमारा आंसर। अब हमने ये कौन से मेथड से किया था, ये हमारा रॉ मेथड से था, ठीक है। अब इसी का हम कॉलम मेथड भी देखने वाले हैं सेम क्वेश्चन का। क्लियर? ये रॉ मेथड उम्मीद करती हूं कि आप सभी को अब समझ में आ चुका होगा। अब मैं कॉलम मेथड आपको बताती हूँ। कॉलम मेथड के लिए आपको क्या करना है, आपकी जो फर्स्ट एक्सप्रेशन है इसको ऐसे लिख लेना है, ठीक है। थोड़ा इस तरीके से जैसे मैं लिख रही हूँ ना, ओपन ओपन करके ऐसे कुछ स्पेस में लिखना। वो क्यों बोल रही हूं मैं वो भी आपको अभी आगे समझ में आ जाएगा, क्योंकि ये जो टर्म्स आप लोग हैं ना उससे थोड़ी क्लियरिटी रहेगी एक तो, और दूसरा कि जो साइन होते हैं उनका जब हम कंपैरिजन करते हैं एक दूसरे साइन के साथ तब हमें थोड़ा सा ईजी हो जाता है, क्योंकि अगर आप बहुत एकदम क्लोज क्लोज लिख दोगे इनको तो थोड़ा सा कई बार ऐसा होता है कि मतलब जब सॉल्व हम करते हैं क्वेश्चंस को तो थोड़ा सा मिस्टेक होने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। बहुत बार अपनी खुद की ही राइटिंग नहीं पहचान में आ पाती बहुत से बच्चों को, तो इसीलिए मैंने बोला कि इनको थोड़ा सा इस तरीके से ओपन ओपन करके लिखना। अब आपको क्या करना है, फर्स्ट एक्सप्रेशन लिख ली, सेकंड एक्सप्रेशन लेने से, लेने के टाइम पर आपको क्या करना है, वो एज it is आपको नहीं लिखनी। उसके लिए जो लाइक टर्म्स होंगी ना, लाइक टर्म्स को एक दूसरे के नीचे लिखना है, यानी कि एक्स वाली टर्म, एक्स स्क्वायर वाली तो इसमें कोई है ही नहीं, एक्स वाली है तो एक्स वाली जो ये टर्म है इसको आप एक्स वाली टर्म्स के नीचे लिखोगे, यानी कि माइनस फोर एक्स के नीचे यहाँ नाइन एक्स लिख दिया, क्योंकि ये पॉजिटिव है तो आपने पॉजिटिव का साइन आपने लगा दिया। ये साइन अगर आपको क्लियर है कि विदाउट साइन के साथ अगर जो वैल्यू है हमें पता है कि उसके साथ ऑलरेडी प्लस का साइन होता है, अगर ये आपको बात अच्छे से समझ में आती है तब आप नहीं भी लगाओगे तो चलेगा, लेकिन अगर आपको नहीं याद रहता है उस केस में आप ऐसे प्लस का साइन लगा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, आपको पता है अब विदाउट वेरिएबल वाला इसके साथ दिख रहा है हमें माइनस टेन, तो हमें यहाँ पर हम लगा देंगे माइनस टेन। क्लियर। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, मेन साइन आपका एडिशन का है, एडिशन परफॉर्म करनी है ना, तो आपने वो साइन लगाया। अब आप, अब आप इनको सॉल्व कर दोगे। आपको पता है सेवन एक्स स्क्वायर के साथ तो कोई सॉल्व करने के लिए है ही नहीं, तो सेवन एक्स स्क्वायर तो एज it is आ जाएगा। Then plus minus क्या होता है, माइनस होता है, तो हम क्या करेंगे, नाइन में से फोर को माइनस करेंगे, रिजल्ट में क्या मिलेगा, five x, bigger value nine x है तो नाइन एक्स के साथ पॉजिटिव साइन है तो पॉजिटिव साइन आ गया यहाँ पर भी। अब प्लस माइनस माइनस होता है, टेन में से फाइव को माइनस करेंगे तो फाइव मिलेगा, और बिगर वैल्यू हमारी टेन है, टेन के साथ नेगेटिव साइन है तो हमने यहाँ पर भी नेगेटिव साइन लगाया और रिजल्ट आ गया हमारा seven x square plus five x minus five. यही आंसर हमारा रॉ मेथड से भी आया था और यही आंसर अब हमारा कॉलम मेथड से भी आ गया। क्लियर? तो आंसर हमारा सेम ही आना है, बस आपको जो वे हैं उनसे आपको क्लियरिटी होनी चाहिए कि आप कैसे उनको परफॉर्म कर पा रहे हो। क्लियर? I hope इतना समझ में आ गया होगा। हम चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके लिए X Y minus Y Z, Y Z minus Z X and Z X minus X Y. ठीक है, ये आपकी एक्सप्रेशंस है जिनको आपको ऐड करना है। इसमें पहले हम रॉ मेथड से ही देख लेते हैं इसको भी। रॉ मेथड से हमें क्या करना है, पहले इनको ब्रैकेट में लेना है, ठीक है, मैथमेटिकल स्टेटमेंट में फॉर्म करना है। Y Z Z X and ठीक है, अब आपको क्या करना है, ब्रैकेट ओपन करना है। अपने सॉल्यूशन को करने के लिए सबसे पहला स्टेप आपको लेना है। फर्स्ट एक्सप्रेशन जो है आपकी ब्रैकेट की वो तो आपकी सेम ही आ जाएगी, जैसे भी उसके साइन है वैसे ही, ठीक है। सेकंड टर्म से, सेकंड एक्सप्रेशन से आपको चेक करना पड़ेगा कि आपका किसी तरीके का यहाँ पर चेंज तो नहीं आ रहा। आपको दिख रहा है यहाँ पर ये टर्म कैसी है, पॉजिटिव है। पॉजिटिव और पॉजिटिव क्या होता है, पॉजिटिव ही होता है, प्लस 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 होता है, तो इसलिए हमारा यहाँ पर प्लस ही साइन रहेगा, यानी कि प्लस वाई जेड रहेगा। प्लस माइनस माइनस होता है, इसका मतलब हमारी जेड एक्स कैसी रहेगी, माइनस ही रहेगी। इसका मतलब यहाँ पर तो हमारा ज्यादा चेंज नहीं आया, ठीक है। नेक्स्ट ये भी प्लस में है तो प्लस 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 ही होगा, तो प्लस का ही जेड एक्स आ जाएगा और यहाँ पर माइनस का एक्स वाई आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर आपका किसी भी, अ, जो सेकंड और थर्ड वाले जो आपके ब्रैकेट की जो एक्सप्रेशंस थी उनमें आपके साइन के चेंज नहीं आए, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना था कि आपको लाइक टर्म्स को पिक करना है। यहाँ पर एक्स वाई सबसे पहले हम लिखेंगे, एक्स वाई के साथ आपने यहाँ पर ये वाली दिख रही है हमें, तो हमने माइनस एक्स वाई यहाँ पर लिख दिया, फिर माइनस वाई जेड, then इसके साथ हमें ये दिख रहा है लाइक में, तो हमने ये लिख दिया, फिर माइनस जेड एक्स और जेड एक्स के लिए हमें लाइक में प्लस जेड एक्स दिख रहा है। क्लियर, ये हो गया हमारा लाइक टर्म्स का पेयर। अब एक बात मैं यहाँ पर बोलना चाहूंगी कि आप यहाँ पर जिस तरीके से भी इन, अ, टर्म्स को अगर पिक करते हो लाइक टर्म्स के लिए, तो आप यहाँ पर थोड़ा सा केयरफुली, अ, यहाँ पर इन टर्म्स को पिक करना। ऐसा ना हो कि आपने फर्स्ट टर्म ले ली, फिर उसके पेयर के साथ आपने सेकंड टर्म पिक कर ली, then जब थर्ड टर्म आपने लेने गए तो उसको आगे की इतनी सारी आपकी टर्म्स को देखकर आपने क्या किया, जो फर्स्ट टर्म के साथ जो सेकंड वाली आपने पेयर में जो टर्म ली थी उसी को वापस से लिख दिया। तो ये गड़बड़ बहुत बार हो जाती है बच्चों से, इसीलिए मैंने आपको बताया कि जब भी आप इन टर्म्स को अगर पिक करते हो तो उस टाइम पर थोड़ा सा केयरफुल होकर करना। आप अपने लिए खुद से ही जो भी आपको ट्रिक यूजफुल लगती है, जो भी आपको वे समझ में आ रहा है, उसको पहचानने के लिए आप वो यूज कर सकते हो। लाइक like, अगर मैं एक वे बताऊं तो आप ऐसे कर सकते हो कि अगर यहाँ पर बहुत सारी टर्म्स आपको दिख रही हैं तो आपने लाइक फर्स्ट टर्म अगर आप ले रहे हो तो ऐसे छोटा सा डॉट लगा लो, फिर इसके स्पेयर में जो भी आप टर्म ढूंढ रहे हो, आपने ये लिखी थी तो आपने ये लगा लिया। इससे हमें क्लियर हो गया कि इस पूरे एक्सप्रेशन के अंदर हम ये दो टर्म ले चुके हैं ऑलरेडी। उसके बाद हमें ये वाली टर्म देखनी है तो हमने क्या किया, इसके पेयर में हमने ये वाली टर्म ले ली, है ना। तो अब हमें ये चार टर्म्स क्लियर हो गई कि हम चार टर्म ले चुके हैं। अब हमारी ये दो बची हैं तो दोनों को कंपेयर करके देख लेंगे, ये हमारी लाइक टर्म है तो हमने ये लिख दी, ठीक है। और एक सीक्वेंस भी आपको फॉलो करना है जिसमें जैसे मैं भी अगर यहाँ पर देख रही हूँ तो मैंने पहले स्टार्टिंग से ही पिक कर रही हूँ मैं, ठीक है। पहले फर्स्ट टर्म ली, फिर आगे मैंने देखा कि फर्स्ट टर्म के पेयर में कौन सी टर्म है उसको मैंने लिखा, फिर फर्स्ट टर्म के साथ ही मैंने आगे कंटिन्यू करते हुए चेक किया कि सेकंड टर्म के पेयर में कौन सी है, ठीक है। अब सेकंड के पेयर में मेरे को वैसे ही उसी के साथ में मिल गई थी, लेकिन फिर भी मैंने उसी के कंटिन्यू उसी के कंटिन्यूटी में मैंने आगे थर्ड टर्म चेक की और उसका पेयर चेक किया। क्लियर? तो ऐसे ही आपको भी करना है, इससे किसी भी तरीके की आपको कंफ्यूजन नहीं आएगी। और क्योंकि कंफ्यूजन अगर एक बार आ गई तो उसकी वजह से टर्म्स आपकी गलत आप पिक कर सकते हो, जिसके बेस पर आपका आगे जो आप सोल्यूशन निकालोगे, जो आपका रिजल्ट निकालोगे, उस पर इफेक्ट आ सकता है। क्लियर? I hope इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब हम इसका आंसर निकालते हैं। हमें यहाँ पर क्या करना था, लाइक टर्म्स में हमने अरेंज कर लिया और अब हम देखेंगे कि हमें दिख रहा है एक्स वाई और एक्स वाई को हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट करने के लिए आपको पता है अगर मैं यहाँ पर वन माइनस वन बोलूं तो हमें पता है जीरो मिलेगा, टू माइनस टू बोलूं तो जीरो मिलेगा, फोर माइनस फोर बोलूं तो जीरो मिलेगा। यानी कि किसी भी वैल्यू को अगर किसी भी वैल्यू में से आप कर रहे हो सब्ट्रैक्ट तो आपको रिजल्ट में मिलता है जीरो। सिमिलरली वेरिएबल्स के केस में भी है, Algebraic एक्सप्रेशन में अगर सेम टर्म के अंदर से आप सेम टर्म को ही सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो वहां पर भी आपको जीरो ही मिलेगा। और यहाँ पर आप वही कर रहे हो कि एक्स वाई में से अगर एक्स वाई को ही माइनस कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा, जीरो। ठीक है, आपने लिख दिया यहाँ जीरो। अब नेक्स्ट आपने किया प्लस माइनस माइनस है, आपने क्या किया यहाँ पर माइनस करते हुए आपको पता है यहाँ पर सेम ही है, वन वन ही है ना। आपको ये भी पता है ना कि अगर किन्हीं वेरिएबल्स के साथ में कोई वन से अपर कोई आपकी वन से बिगर कोई अगर आपकी टर्म यहाँ पर या कांस्टेंट वैल्यू अगर आपको नहीं दिखती, न्यूमेरिकल वैल्यू अगर आपको नहीं दिखती, तो उससे हमें अंडरस्टूड होता है कि यहाँ पर क्या है, वन है, है ना। तो इसका मतलब वन वाई जेड में से वन वाई जेड को ही आप माइनस कर रहे हो तो यहाँ पर भी आपको मिलेगा जीरो, है ना। अब यहाँ पर भी सेम केस होगा। अब यहाँ पर तो तीन बार जीरो जीरो आ गया, तो आप ऐसे जीरो जीरो नहीं लिखोगे। रॉ मेथड में जब आप करोगे तो आप डायरेक्टली अगर आपका ऐसा केस आ रहा है कि सब में जीरो आ रहा है तो आप लास्ट में बस एक जीरो लिखोगे, ठीक है।
उससे हमें क्लियर हो जाएगा कि बस यहाँ पर जीरो आ रही है। और एक बात और यहाँ पर बता दूं कि जब आपको जीरो वाला केस अगर आपको मिले क्वेश्चन के अंदर, तब आप क्या करोगे, जिन भी टर्म्स के अंदर आपको जीरो मिल रहा है उनको आप ऐसे क्रॉस कर दोगे। कैसे, मैंने एक्स वाई और एक्स वाई को किया था ना सॉल्व, मेरे को जीरो मिल रहा था तो इसका मतलब मैंने इसको क्रॉस कर दिया। क्लियर। इससे मुझे ये पता चलेगा कि इन जो वैल्यूज को मैंने कट किया है इसका मतलब है कि इनकी वैल्यू का जो आंसर है, इनको सॉल्व करने पर जो आंसर मिल रहा है वो मेरे को जीरो मिल रहा है। ठीक है, लेकिन और किसी केस में आपको यहाँ पर कट नहीं करना, सिर्फ जीरो वाले केस में करना। ठीक है, सिमिलरली इस केस में भी कर दिया आपने और इस केस में भी कर दिया। जब यहाँ पे सारी ही वैल्यू आपकी कट हो गई तो हमें पता चल गया कि लास्ट में यहाँ पे जीरो आ गया। क्लियर, I hope इतना समझ में आ गया होगा। अब हम इसी का, इसी क्वेश्चन का हम देखने वाले हैं कॉलम मेथड। ठीक है, अब कॉलम मेथड के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जो फर्स्ट एक्सप्रेशन है उसको लिखोगे आप, एक्स वाई आपने लिया, माइनस वाई जेड आपने लिया। फिर आपको सेकंड एक्सप्रेशन जब आप पिक करोगे तो उसमें से लाइक टर्म के बेस पर आप पिक करोगे। यहाँ पर वाई जेड दिख रहा है, वाई जेड मेरा यहाँ है तो वाई जेड के नीचे मैं इसको लिखूंगी। पॉजिटिव है तो मैंने प्लस का साइन लगाया। Then minus Z X, Z X तो मेरे को यहाँ कहीं नहीं दिख रहा तो मैं इसके साथ आगे कंटिन्यू करते हुए जेड एक्स को लिखूंगी। क्लियर। फिर नेक्स्ट में मेरा जेड एक्स आ गया। अब जेड एक्स मेरा इधर नहीं था, सिर्फ यहाँ था, तो मैंने इस जेड एक्स को भी मैंने ऊपर वाले माइनस जेड एक्स के नीचे लिख दिया। ठीक है, अब नेक्स्ट है मेरा माइनस एक्स वाई। अब minus X Y, X Y मेरा कहाँ था, यहाँ है, है ना। तो इस एक्स वाई को अब ये ध्यान रखना कि आप यहाँ पे नीचे मत लिख देना, जहां पर जिस एक्सप्रेशन के साथ आपने लिया है उसी रो में आपको कंटिन्यू करते हुए लाइक टर्म का पेयर बनाते हुए लिखना है, यानी कि यहां पर इसके ऐसे पैरेलल यहाँ, ठीक है, माइनस एक्स वाई। और फिर आपको लगा देना है अपना फाइनल साइन ऐड का, एडिशन करना है इसलिए ऐड का साइन। अब आपको क्या करना है, ये अंडरस्टूड है कि ये प्लस है, है ना, प्लस माइनस माइनस किया तो आपको मिल गया जीरो, प्लस का साइन लगाया, फिर प्लस माइनस माइनस जीरो, और यहां पर भी जीरो मिल जाएगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस होगा तो आपको जीरो ही मिलेगा। तो रिजल्ट में हमें दिख रहा है कि यहाँ जीरो मिल रहा है और हमें रो मेथड में भी हमें जीरो ही मिला था। ठीक है, तो फाइनली आपको समझ में आ गया कि इस ओवरऑल आंसर में, इस ओवरऑल क्वेश्चन का जो आंसर है हमारा जीरो में ही आया है। क्लियर, I hope इतना क्लियर हो गया होगा। और जो मैंने कटिंग वाला वे आपको बताया था वो यहाँ पर कॉलम मेथड में भी आप यूज कर सकते हो। कैसे, अगर आपको दिख रहा है यहाँ जीरो आना है तो आप ऐसे क्रॉस करते हुए यहाँ पर भी दिखा सकते हो, सिर्फ जीरो वाले केस के लिए। ठीक है, अब यहाँ पर तो क्योंकि तीनों में ही जीरो आ रहा था तो आप तीनों को ऐसे करते हुए दिखा दोगे। ठीक है, लेकिन बहुत गंदे वे में ऐसे कट मत करना कि आपने बहुत ऐसे डार्क डार्क करके कर दिया, इतने गंदे वे से भी मत करना, थोड़ा सा नीट एंड क्लीन वे में करना ताकि जो आपके टीचर्स जो चेक करें उनको भी बहुत अच्छा लगे और उनको समझ में भी आए कि आपने ये क्या किया है। ठीक है, और आपको भी क्लियर रहे कि आप ये क्या कर रहे हो। और अगर नहीं इतना, अ, रह पाता है, खुद पर इतना बिलीव नहीं है कि भाई मैं नीट एंड क्लीन नहीं लिख पाऊंगा या बहुत गंदा लगेगा, तो आप मत करना। ठीक है, आपको जैसे ठीक लग रहा है आप वैसे करना, बट आंसर आपका क्लियर होना चाहिए। किसी भी तरीके की आपको क्लियर, आपको किसी भी तरीके की उसमें कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होनी चाहिए बस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पिक करते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया यहाँ पर x minus y plus x y and y minus z plus y z, ठीक है। मैंने ये क्वेश्चन लिया, आपको इसको भी हम रो मेथड से और कॉलम मेथड दोनों से करेंगे। सबसे पहले हम रो मेथड से कर लेते हैं। रो मेथड से करने के लिए वापस से वही किया हमने, पहले इसको मैथमेटिकल स्टेटमेंट में बनाया, ठीक है, plus and y minus z plus y z, then bracket open करेंगे हम, x minus y plus x y ही आ जाएगा, और यहाँ पर पॉजिटिव है तो प्लस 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 ही होता है, इसका मतलब प्लस वाई ही रह जाएगा, प्लस माइनस माइनस होता है, इसका मतलब यहाँ माइनस जेड ही आ जाएगा, और प्लस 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 होता है, इसका मतलब प्लस वाई जेड ही आ जाएगा, ज्यादा साइन में कोई चेंज नहीं आया है। अब आप क्या करोगे, लाइक टर्म्स का पेयर बनाओगे, एक्स के साथ कोई पेयर दिख रहा है, नहीं है। Then आपने क्या किया, माइनस वाई लिया, ठीक है, माइनस वाई पिक कर लिया, वाई के साथ कोई पेयर दिख रहा है, ये वाला है पॉजिटिव वाई वाला, तो आपने ये पिक किया, पॉजिटिव वाई है, ठीक है, तो आप ये भी पिक कर चुके हो, आपने मार्क कर दिया। उसके बाद एक्स वाई बचा है मेरा इधर से, है ना, इधर से कंटिन्यू कर, कंटिन्यू कर रही हूँ ना मैं, तो यहाँ पर, अ, ऐसे ही फॉलो करते हुए आपको क्या करना है, थर्ड टर्म हमने ली, प्लस एक्स वाई है तो हमने प्लस एक्स वाई लिखा, उसके बाद एक्स वाई के साथ कोई दिख रहा है पेयर नहीं है, तो आपने इसको यहीं पर छोड़ दिया। उसके बाद इसके बाद माइनस, अ, प्लस वाई हम ले चुके हैं, then हमारा दिख रहा है हमें जेड माइनस जेड, इसके साथ कोई है पेयर नहीं है, तो आपने यहीं पर छोड़ दिया। उसके बाद आपने नेक्स्ट आपको दिखा वाई जेड, वाई जेड के साथ भी कोई नहीं है, तो इसका मतलब ये इस तरीके से आपका आ गया, ठीक है। अब आप क्या करोगे, एक्स के साथ तो कोई पेयर नहीं था तो एक्स एज इट इज आ जाएगा, वाई के लिए प्लस माइनस माइनस है, इसका मतलब ये दोनों तो क्रॉस हो जाएँगे, ठीक है, क्योंकि इनका रिजल्ट जीरो मिलेगा। फिर आपको क्या करना है, plus x y, x y के साथ भी कोई पेयर नहीं था, इसका मतलब plus x y as it is आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। जेड के साथ भी कोई नहीं था तो जेड भी ऐसे ही आ जाएगा, और वाई जेड के साथ भी नहीं था तो ये भी ऐसे ही आ जाएगा। यानी कि ओवरऑल जो आपका रिजल्ट इसका निकल कर आया वो आया x plus x y minus z plus y z. Clear. अब आप बोलोगे कि यहाँ पर तो मैम इनका जीरो आया था तो आपने यहाँ प्लस में क्यों कंटिन्यू कर दिया। देखो इसका जब आप इसको ऐड करोगे, आप इसको सॉल्व करके जब आप फाइनली जब इसका आंसर लिख दोगे तो उस केस में आपको ऐसे ही लिखना पड़ेगा। अगर यहाँ पर जीरो आ भी रहा है तो आप उस केस में यहाँ पर लिख सकते हो ऐसे जीरो करके, ठीक है।
ऐसे। लेकिन जब फाइनली आपको लिखना है, जब इसका रिजल्ट, तब आप जीरो को स्किप कर दो, क्योंकि जीरो से कोई फर्क थोड़ी पड़ रहा है। आपको पता है जीरो में कुछ भी आप वैल्यू ऐड कर दो तो आपको वो वैल्यू मिलती है, ना कि जीरो मिलता है, है ना। जीरो से कोई फर्क थोड़ी पड़ता है। तो इसका मतलब हुआ कि ये पूरी की पूरी जो वैल्यू है वो इसमें जीरो में ऐड होके वो सेम वो पूरी की पूरी आपकी एक्सप्रेशन बना ले रही है। तो जीरो का तो कोई रोल, रोल ही नहीं आ पा रहा है यहाँ पर। जीरो की तो मतलब कोई वैल्यू यहाँ पर बन ही नहीं पा रही, कोई प्लेस ही नहीं बन पा रही, है ना। तो इसलिए अगर आपका जीरो यहाँ पर आपने दिखाई दिया है कि यहाँ पर क्लियर हो रहा है हमें कि जीरो है, तो आपको यहाँ पर ऐसे लिखने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्टली ऐसे आपने सॉल्व किया और इसी को आपने लास्ट में फाइनल आंसर आप जरूर लिख देना, x plus x plus, x plus x y minus z plus y z, ऐसे करके, ठीक है। ये आपका फाइनल आंसर हो गया। क्लियर। नेक्स्ट आपका रो मेथड से भी देख लेते हैं एक बार। रो मेथड में <clears throat> फर्स्ट एक्सप्रेशन लेंगे, देन लाइक टर्म्स के अकॉर्डिंग पिक करेंगे। Y, यहाँ y आ जाएगा पॉजिटिव, z कहीं नहीं है तो z को आप इसके नीचे ना लिखकर आप ऐसे सेपरेटली यहाँ पर कंटिन्यू करोगे, ठीक है, इसी के पैरेलल यहाँ पर ऐसे कंटिन्यू करोगे, ठीक है। फिर वाई जेड, वाई जेड कहीं दिख रहा है नहीं है तो इसके आगे पैरेलल यहाँ पर कंटिन्यू कर दोगे इसको यहाँ, ठीक है। ये एक्सप्रेशन चेंज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। गैप ये आ सकता है इनके बीच में क्योंकि हमें लाइक टर्म्स लिखनी होती है एक दूसरे के नीचे, लेकिन यहाँ पर आप ऐसा नहीं कर सकते कि y आपने यहाँ लिख दिया और उसी का पार्ट आपने नीचे या ऊपर कहीं लिख दिया। आपको सेम उसी वे में आपको एक एक्सप्रेशन दिखाते हुए लिखना है। क्लियर। अब आपको क्या करना था, मेन साइन लगाना है, देन इनको ऐड करना है। आपको पता है इनके लिए तो कोई सॉल्व करने के लिए है ही नहीं, तो ये तो आपकी एज इट इज आ जाएंगी। इसके साथ भी कोई सॉल्व करने के लिए नहीं है तो ये भी एज इट इज आ जाएगा। प्लस माइनस माइनस होता है, इसके लिए हमें जीरो मिल जाएगा, और जीरो आप लगा भी सकते हो नहीं भी लगा सकते हो यहाँ पर, इससे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक्स के लिए भी कोई नहीं है तो यहाँ पर एक्स भी आपने सिंपली लिख दिया और यहाँ प्लस का साइन लगा दिया। क्लियर। तो ये हो गया आपका रिजल्ट। जीरो अगर आप यहाँ पर नहीं भी लगा दो तो आपका इतना आंसर ये मिल जाएगा आपको। क्लियर। ये हो गया आपका कॉलम मेथड से। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट मैंने अब लिया यहाँ पर six x y minus four x square minus y square plus y and minus three x y plus x square plus seven y square minus two. तो ये आपका पूरा दो एक्सप्रेशन है जिनको आपको ऐड करना है। इसको भी ऐसे ही करना है। सबसे पहले हम यहाँ पर भी रॉ मेथड से देख रहे हैं। पहले हम इसको मैथमेटिकल स्टेटमेंट में लिखेंगे।
माइनस फोर एक्स स्क्वायर लिखा, minus y square plus five, then add, फिर minus three x y plus x square plus seven y square minus two. ठीक है, अब हमें क्या करना है, ब्रैकेट ओपन करना है। फर्स्ट जो ब्रैकेट की एक्सप्रेशन है वो तो एज इट इज आ जाएगी, minus four x square minus y square plus five, then plus minus minus हो जाएगा यहाँ पर और यहाँ थ्री एक्स वाई माइनस में आएगा। ठीक है, फिर प्लस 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 होता है तो प्लस एक्स स्क्वायर हो गया, प्लस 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 होगा तो सेवन वाई आ जाएगा और प्लस माइनस माइनस होगा तो यहाँ पर माइनस टू आ जाएगा। यानी कि ज्यादा चेंज आपका नहीं आया, सिर्फ ये वाले साइन के साथ आपका चेंज आ गया मेन साइन के साथ कंपेयर करते हुए। ठीक है, अब ये फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में आपको अगर याद हो तो मैंने वहां पर इस तरीके का केस बताया था कि वहां पर अगर आपको ब्रैकेट में इस तरीके की कोई मिल जाती है टर्म तो आपको ऐसे कंपेयर करके देखना पड़ेगा। ठीक है, तो वही वाला कुछ यहाँ पर ये केस है। अब आपको क्या करना है, लाइक टर्म्स यहाँ पर पिक करनी है। सिक्स एक्स वाई, इसके साथ पेयर क्या है, थ्री एक्स वाई का है ना, तो माइनस थ्री एक्स वाई आ गया, then minus four x square और इसके साथ हमें दिख रहा है ये प्लस एक्स स्क्वायर, फिर माइनस वाई स्क्वायर और वाई स्क्वायर के साथ हमें, सॉरी ये वाई स्क्वायर है यहाँ पर, तो प्लस सेवन वाई स्क्वायर हो गया, यहाँ पर प्लस फाइव है और ये माइनस टू हमें दिख रहा है। ठीक है, ये हमारी पेयर बन गई लाइक टर्म्स की। अब हम इनको सॉल्व करेंगे। अब हमें दिख रहा है यहाँ पर क्या करना है, हमें सिक्स एक्स वाई में से हमें थ्री एक्स वाई को माइनस करना है, तो हमें रिजल्ट में मिल जाएगा थ्री एक्स वाई। अब देखो यहाँ पर एक बात मैं और बता देती हूँ आपको, मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में जब कंपैरिजन से रिलेटेड मैंने बात बोली थी तब मैंने वहां पर ये बोला था ना कि आपको ये कंपेयर जरूर करना है। ठीक है, मैं चाहती तो वहां पर आपको डायरेक्टली बोल देती कि आपको क्या करना है, जो सेकंड ब्रैकेट की जो एक्सप्रेशन होगी उसको भी एज इट इज कर देना है आपने, क्योंकि वहां पर जनरल केसेस में आपने साइन को सेम ही देखा था। अगर मैं वो जनरल केसेस वाली बात नहीं बोलती तब आप लोग क्या करते, ये साइन एज इट इज आप यहाँ पर लिख देते और हो सकता था आप क्या करते ये वाले साइन को भूल जाते, क्योंकि आपको मेन तो यहाँ पर एडिशन करना है, इसलिए यहाँ क्या कर देते आप यहाँ भी ऐड लगा देते, ऐड एडिशन का साइन लगा देते, यहाँ एडिशन का साइन, यहाँ भी एडिशन का साइन, और इस बेस पे ये रिजल्ट आपका नाइन एक्स वाई निकल कर आता, जो कि आपका गलत हो जाता। ठीक है, इसीलिए मैंने आपको ये बोला था कि अगर आपकी सेकंड ब्रैकेट की जो आपकी टर्म्स हैं, अगर उनके साथ मेन साइन के अकॉर्डिंग अगर साइन चेंज हो रहा है तब तो आपको करना ही है, अगर नहीं हो रहा है सेम साइन आ रहा है, तब भी आपको एक बार चेक जरूर कर लेना है कि वो कंपेयर मतलब चेंज होगा या नहीं होगा। ठीक है, उसमें मैक्सिमम आपका वन मिनट ही जाना है। अगर आप वो एक बार चेक कर लेते हो तो ज्यादा कुछ नहीं होगा, एटलीस्ट आपका सोल्यूशन जो है उसके लिए आपको कंफर्म हो जाएगा कि आप जो कर रहे हो उसके लिए आप जो भी आपने टर्म्स के साथ साइन लिया है वो आपने सही लिया है। ठीक है, तो आप एक बार अगर आपका सेम आता है तब भी ठीक है, और अगर नहीं आता है आपको चेंज करना है तब तो आपको करना ही करना है यहाँ पर चेंज। तो आप कंपेयर करके जरूर देख लेना यहाँ पर, ठीक है, भले ही वो एडिशन का केस हो या सब्ट्रैक्शन का केस हो। ठीक है, क्योंकि जनरल केसेस में सब ये बोल देते हैं कि एडिशन के क्वेश्चन है तो एडिशन के क्वेश्चन में तो ज्यादा चेंजेस नहीं आते, बस सेम जो साइन होते हैं हमें वही लिख देने होते हैं। ठीक है, अगर उसी बेस पे हम कर देते तो यहाँ पर मैंने बता दिया कि क्या गड़बड़ हमारी हो सकती थी। ठीक है, तो आप इस बात का ध्यान रखना और ऐसी मिस्टेक मत करना। नेक्स्ट आगे करते हैं हम four x square minus four x square को हम इसके साथ करेंगे तो यहाँ पर क्या दिख रहा है, माइनस प्लस माइनस होता है, इसका मतलब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है। फोर एक्स स्क्वायर में से हमें वन एक्स स्क्वायर को माइनस करना है। मैंने यहाँ पर वन क्यों बोला, क्योंकि मैं ये भी पहले बता चुकी हूँ कि अगर आपकी कोई वेरिएबल विदाउट कांस्टेंट अगर यहाँ पर होती है तो उसके बाद उसके साथ हमें अंडरस्टूड होता है कि वहां पर क्या है, वन है। इसीलिए मैंने बोला कि फोर एक्स स्क्वायर में से हम यहाँ वन एक्स स्क्वायर को माइनस करेंगे तो रिजल्ट में हमें क्या मिल जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर। कैसा, नेगेटिव। क्यों, क्योंकि बिगर वैल्यू हमारी नेगेटिव में है। क्लियर। उसके बाद वाई स्क्वायर वाले को सॉल्व करेंगे, प्लस माइनस माइनस होगा, यानी कि इन दोनों को हमें माइनस करना है। यहाँ पर भी वन वाई स्क्वायर है, ऑलरेडी आप समझ चुके हो एक्स स्क्वायर वाले केस में। यहाँ पर क्या करना है, सेवन वाई स्क्वायर में से वन वाई स्क्वायर को माइनस करोगे तो आपको मिलेगा सिक्स वाई स्क्वायर। कैसा, पॉजिटिव, क्योंकि बिगर वैल्यू के साथ यहाँ पे पॉजिटिव साइन है। Then plus minus minus होता है और माइनस के माइनस के अकॉर्डिंग आप क्या करोगे, फाइव में से टू को माइनस करोगे तो आपको रिजल्ट में मिलेगा थ्री। और यहाँ पर क्योंकि बिगर वैल्यू के साथ प्लस का साइन है तो आपका यहाँ पर क्या आएगा, प्लस। तो ये हो गया आपका result three x y minus three x square plus six y square plus three. I hope इतना क्लियर होगा। ये हो गया आपका रॉ मेथड से ये वाला क्वेश्चन। अब इसी क्वेश्चन को हम एक बार कॉलम मेथड से भी देख लेते हैं। कॉलम मेथड के लिए आपको पता ही चल चुका है अब कि क्या करना है। सबसे पहले फर्स्ट एक्सप्रेशन आपको लिख लेनी है यहाँ पर six x y minus four x square minus y square plus five. ठीक है, आप एक बार ध्यान रखना कि ये साइन जो लगाते हो आप एकदम फ्लो फ्लो में मत रहना कि आपने रैंडमली आप साइन लगाते जा रहे हो लेकिन आपको पता नहीं चल रहा कि आप प्लस के साइन को भी कभी माइनस का भी लिख दो, है ना। तो इसलिए आप ध्यान जरूर देना, आप एक बार क्रॉस चेक जरूर कर लेना क्वेश्चन से अपने साइन को। नेक्स्ट आपको लिखना है अब इनमें सेकंड एक्सप्रेशन को लेने से पहले अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर इसकी टर्म्स को लाइक टर्म्स के पेयर के साथ आपको करना है, यानी कि एक्स वाई दिख रहा है हमें तो एक्स वाई हमें ये वाली इसके नीचे लिखना है, minus three x y. Clear. अब एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर मेरा यहाँ आएगा, कैसा है? पॉजिटिव है तो पॉजिटिव आ गया। फिर वाई स्क्वायर यहाँ आ जाएगा, सेवन वाई स्क्वायर पॉजिटिव ही आएगा, फिर माइनस टू, ठीक है। इसको थोड़ा सा मैं क्लियर लिख देती हूँ, प्लस एक्स स्क्वायर और plus seven y square minus two. अब यहाँ पर ज्यादा चेंज नहीं आया, जैसे हमने बाकी के कॉलम मेथड्स में देखा था कि वहां पर थोड़ा सा हमें ओपन ओपन लिखनी पड़ी थी, यहाँ पर सेम जो आपकी एक्सप्रेशन सेकंड दी गई थी उसको हमने एज it is ही एक तरीके से लिख लिया है यहाँ पर, ठीक है, लाइक टर्म्स बनाते हुए, ठीक है। यहाँ पर ज्यादा चेंज नहीं आया। अब इसको सॉल्व करेंगे, मेन साइन लगाएंगे, then हम क्या करेंगे, अब इसको आगे देखेंगे। आपको पता है प्लस माइनस माइनस होता है, इसमें से हम क्या करेंगे, फाइव में से टू को माइनस करेंगे तो थ्री आएगा। बिगर वैल्यू के साथ प्लस का साइन है इसलिए यहाँ पर प्लस आएगा। फिर प्लस माइनस माइनस होता है, इसका मतलब सेवन में से वन माइनस करेंगे तो सिक्स मिलेगा, यानी कि सिक्स वाई स्क्वायर मिलेगा, ठीक है। और साइन कौन सा आएगा, यहाँ पर प्लस का आएगा, ठीक है, बिगर वैल्यू के साथ प्लस है तो प्लस आएगा। फिर प्लस माइनस माइनस होगा, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, फोर में से वन, फोर में से वन माइनस होगा, यानी कि ओवरऑल अगर मैं बोलूं तो फोर एक्स स्क्वायर में से वन एक्स स्क्वायर माइनस होगा, यानी कि थ्री एक्स स्क्वायर आपको रिजल्ट मिलेगा। क्लियर? थ्री एक्स स्क्वायर के साथ आपका कौन सा साइन आएगा, नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पर bigger value four x square है और इसके साथ नेगेटिव साइन है, तो यहाँ पर आ गया आपका नेगेटिव साइन। उसके बाद ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ठीक है। मेन तो आपको पॉजिटिव ही करना था, जब इनको आप कंपेयर करोगे तो ये साइन इसके साथ जब आप कंपेयर करोगे तो क्या होगा, यहाँ पर माइनस ही मिलेगा, और फिर प्लस माइनस माइनस करोगे, यानी कि इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको थ्री एक्स वाई मिलेगा, और बिगर वैल्यू पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही हमारा आंसर रहेगा, और ये आपको मिल गया आपका आंसर। क्लियर? सेम वही आंसर आया जो आपका रॉ मेथड से आया था। क्लियर? I hope इतना आपको क्लियर हो गया होगा। नाउ अब हमारे जो आज के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जो हमने वेज सीखे उनसे रिलेटेड हमने थ्री क्वेश्चंस हम कर चुके हैं और एक हमने एग्जाम्पल में देख लिया था। ऑलमोस्ट हमने चार क्वेश्चन हमने करके देखे हैं दोनों वेज से, ठीक है। अब आपके लिए ये दो होमवर्क क्वेश्चन हैं जिनको आपको एक बार करके देखना है, ठीक है, कि आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपको वो दोनों वेज कितने समझ आ पाए हैं। तो इन दोनों क्वेश्चंस को आप करके देखें, अपने नोटबुक में करना और उसका आंसर आप मेरे को कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताना, ठीक है। और फिर भी अगर कोई डाउट आता है तो भी आप मेरे को बताना, ताकि मैं आपका नेक्स्ट वीडियो में वो डाउट क्लियर कर दूंगी फिर। और होपफुली वो डाउट कोई रहेगा नहीं, क्योंकि इतना इजी था वैसे तो कॉन्सेप्ट, बट स्टिल अगर किसी का डाउट कोई आता है तो आप मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। सो, आज के वीडियो में इतना ही। अब नेक्स्ट जो हम करने वाले हैं, नेक्स्ट होगा आपका सब्ट्रैक्शन, उसमें भी हम ये वेज ही कवर करेंगे। दोनों वेज जो आपने आज सीखे हैं, रॉ मेथड और कॉलम मेथड, इन्हीं दो मेथड्स के बेस पर अब हम सब्ट्रैक्शन को करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। तो आप कंटिन्यू जरूर करें और आगे की वीडियो में समझें मेरे साथ कि हम जो आपकी सब्ट्रैक्शन है हम उनको किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, किस तरीके से आप उसको रॉ मेथड और आपका जो कॉलम मेथड है उनके बेस पर आप कैसे उनको परफॉर्म करके दिखाओगे। ठीक है, सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.